Hi friends, I am Neha, welcome to Neha's kitchen. आज मैं रेस्टोरेंट स्टाइल में दाल मखनी बनाने जा रही हूँ, तो आप प्लीज़ वीडियो को एंड तक देखिए। वीडियो में कुछ खास मैंने टिप्स और ट्रिक्स बताए हैं जो कि आपको वीडियो के बीच में मिलेंगे। यहाँ पर मैंने एक कप उड़द की दाल ली है। ये खड़ी उड़द की दाल है। इसे 12 से 14 घंटा के लिए मैंने भिगो करके रखा था। 12 से 14 घंटा बाद देखिए कुछ इस तरीके से फूल कर हो गई है। दाल मैंने एक कप ही लिया था। यहाँ पर एक कुकर ले लूँगी। कुकर में जो हमारी भीगी दाल है इसे डाल देंगे। दाल को डालने के बाद अब इसमें पानी डालेंगे। पानी यहाँ पर एक से डेढ़ गिलास के करीब डालना है आपको। एक से डेढ़ गिलास पानी डालने के बाद अब इस कुकर को हम गैस पर रख देंगे फ्लेम ऑन करके, और कुकर का ढक्कन लगा करके इसे पाँच से छः विसल आने तक पकाएंगे हाई फ्लेम पर। देख लेंगे प्रेशर हमारा जब निकल जाए अच्छी तरीके से कुकर का ढक्कन खोलेंगे और ये दाल हमारी गली है कि नहीं गली है इस तरीके से आप चेक करेंगे। एक दाल का टुकड़ा लीजिए हाथ में, इस तरीके से दबाकर आप प्रेस कीजिए। देखिए दाल अच्छे से गल गई है हमारी। दोबारा चेक कर लेते हैं। देखिए अच्छे से गल गई हमारी दाल। तो दाल हमारी यहाँ पर सूख गई है और खड़ी भी है। दाल को हमें मिक्स करना है। आप चाहें तो ये जो हमारे कलछी है इसके पीछे वाले हिस्से से आप दबाते हुए इसे मिक्स कर लीजिए। पर मैं यहाँ पर एक पोटैटो मैशर ले रही हूँ, उसकी हेल्प से मैं इसको मिक्स करूँगी। आपको जो भी ठीक लगे आप चाहे कलछी से या पोटैटो मैशर से, जिससे भी आप करना चाहें उससे कर सकते हैं। दाल को अच्छी तरीके से हमें मिक्स कर लेना है, क्योंकि दाल मखनी में दाल खड़ी नहीं, दाल मिक्स हो ही रहती है तभी अच्छी लगती है। अब ये दाल हमारी कुछ सूखी लग रही है तो इसमें करीब एक गिलास के करीब मैं पानी डालूंगी। और पानी हमारा ध्यान रखिए ठंडा पानी बिल्कुल नहीं होना चाहिए। पानी यहाँ पर आपको गुनगुना यूज़ करना है, क्योंकि ठंडा पानी लेने पर दाल का टेस्ट ख़राब हो जाता है। तो गुनगुना पानी डाल देंगे यहाँ पर और पानी डाल करके मिक्स कर देंगे दाल को एक बार और अच्छे से। ये दाल हमारी मिक्स हो गई है, आप देख रहे हैं अच्छे तरीके से। तो दाल को अब मैं एक साइड में रखूँगी और तड़के के लिए कुछ इंग्रेडिएंट लिए उसे देख लेते हैं। दो प्याज को बारीक चॉप करके ले लिया है और तीन से चार टमाटो प्यूरी ले लिया है बना करके इस तरीके से फ्रेश। और एक छोटी चम्मच मैंने यहाँ पर जिंजर और गार्लिक को इस तरीके से मैंने ग्रेटेड करके लिया है और तीन चार हरी मिर्ची को बीच से कट करके ले लिया है। बटर लिया है 55 टू 60 ग्राम बटर है। और एक छोटी चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, देगी मिर्च का पाउडर है ये। और एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर, जीरा पाउडर आधी छोटी चम्मच, हल्दी पाउडर एक छोटी चम्मच और गरम मसाला लिया आधी छोटी चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा। और नमक आप लेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग।
तो कढ़ाई रख दी है मैंने गर्म होने के लिए, उसमें तेल डाल दूँगी लगभग दो बड़े चम्मच। इसके बाद एक छोटा टुकड़ा बटर डालेंगे। बटर हमारा जब मेल्ट होने लगे तो यहाँ पर जो मैंने जिंजर और गार्लिक को ग्रेट करके ले लिया है उसे डाल देंगे। डाल करके करीब डेढ़ से दो मिनट तक हमें इसे भूनना है, ज़्यादा देर तक नहीं भूनना है, बस इतना भूनना है कि इसका जो कच्चापन होता है वो निकल जाए और अच्छी सी एक फ्रेगरेंस आने लगे। इसके बाद ये जो हमने प्याज लिया था चॉप करके उसे डाल दूँगी। प्याज डाल करके मिक्स कर देंगे और इसे थोड़ा सा इसका कलर जो है लाइट गोल्डन होने देंगे हम। लगातार चलाते रहेंगे। इसका कलर थोड़ा सा जब चेंज होने लगे तो इसमें मैं हल्दी पाउडर, लाल मिर्ची और धनिया पाउडर, जीरा पाउडर डाल करके मिक्स करूँगी और इन मसालों को थोड़ी देर के लिए पका लेंगे। इन मसालों को भी ज़्यादा नहीं, हमें एक से डेढ़ मिनट के लिए पकाना है। फ्लेम को यहाँ पर आप स्लो ही रखिए, हाई फ्लेम ना रखें, नहीं तो मसाले जल जाएँगे। इसके बाद जो हमने टमाटो प्यूरी बना करके लिया था उसे डाल दूँगी। डाल करके मिक्स कर दूँगी अच्छे से। मिक्स करके अब यहाँ पर मैं लिड लगा दूँगी। लिड लगा कर दो से तीन मिनट तक पकाएँगे। बीच बीच में ज़रूर चेक करते रहें। दो मिनट बाद एक बार फिर से मैं लिड हटाऊँगी और मिक्स करूँगी मसालों को। मिक्स करने के बाद वापस से लिड लगा करके दो से तीन मिनट तक पकाएँगे। तब तक पकाएँगे जब तक कि मसाले हमारे अच्छे से छोड़ने न लगे किनारे। तो ये देख रहे हैं आप, हमारा मसाला अच्छे से पक गया। तब इसमें मैं हरी मिर्ची भी डाल दूँगी जो खड़ी लिया था, और धनिया पत्ती बारीक कट करके लिया इसे डाल दूँगी। डाल करके मिक्स कर देंगे अच्छे से। इसके बाद जो हमने दाल लिया था, पकी हुई दाल हमारी डाल देंगे। दाल डाल करके मिक्स करूँगी मैं। इसके बाद यहाँ पर करीब एक से डेढ़ गिलास के करीब पानी और डालना है हमें, क्योंकि दाल हमारी अभी बिल्कुल सूखी है। नमक डाल देंगे लगभग डेढ़ छोटी चम्मच, मिक्स कर दूँगी और इसे ढक करके हमें करीब पंद्रह से बीस मिनट तक पकाना है, क्योंकि ये दाल जितनी देर तक पकती है उतनी ज़्यादा tasty होती है। पंद्रह से बीस मिनट हो गए हैं, दाल हमारी पक गई है। अब ये जो बटर हमने लिया था उसे डाल देंगे। जितना ज़्यादा बटर रहता है उतना ही ज़्यादा tasty लगता है ये। बटर डाल देंगे। लास्ट में थोड़ी सी कसूरी मेथी मैं डाल रही हूँ, ये ऑप्शनल है, आप चाहें तो ना भी डालें, लेकिन टेस्ट बहुत अच्छा आता है। और गरम मसाला भी डाल दूँगी। इसे डाल करके मिक्स कर देंगे अच्छे से। मिक्स करके देखिए आप, हमारी दाल मखनी बिल्कुल रेडी है। इसे आप जितनी देर तक पकाएँगे उतना ही अच्छा पकेगा। मैंने करीब बीस से पच्चीस मिनट तक इसे पकाया है। लास्ट में आधा कप के करीब मैं यहाँ पर मक, आ, मलाई ले रही हूँ। फ्रेश क्रीम है, आप चाहे तो घर की मलाई यूज़ कर सकते हैं। फ्रेश क्रीम डाल करके अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
ये बन गई हमारी बिल्कुल होटल और रेस्टोरेंट स्टाइल में Dal Makhani. लग रही है ना एकदम यमी। तो इसे मैं एक सर्विंग कढ़ाई लूँगी छोटी सी, उसमें मैं निकाल लूँगी। आप देख सकते हैं इसका टेक्सचर कितना ही अच्छा है। मैं थोड़ी सी मलाई लूँगी, इस तरीके से फेंट लेंगे स्पून से। इसके बाद मैं इसे मखनी के ऊपर डाल दूँगी। डाल इस तरीके से आप डेकोरेट करते हैं तो ये देखने में भी बहुत अच्छा लगता है। तो रेस्टोरेंट स्टाइल में बना रहे हैं तो फील भी उसी तरीके से आना चाहिए। डेकोरेट करने के बाद थोड़ी सी धनिया पत्ती डाल करके और डेकोरेट कर लेंगे। तो ये हमारी रेस्टोरेंट स्टाइल में Dal Makhani बन करके तैयार है। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और हाँ, मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलती हूँ आपसे अगली रेसिपी में, तब तक के लिए स्टे हैप्पी।